स्वागत है आपको एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Rastogi coaching में। UP board से बहुत बड़ी अपडेट आ चुका है और क्या बड़ी अपडेट आया हुआ है आज के इस वीडियो में बताया जाएगा। जिन विद्यार्थियों का यदि कम नंबर आया हुआ है उनके लिए जो है बहुत बड़ी अपडेट आ चुका है और 19 मई तक ये फॉर्म को भर सकते हैं। तो देख सकते हैं क्या खबर है, स्कूटनी के लिए ऑनलाइन आवेदन 19 मई तक। और यहाँ देख सकते हैं प्रयागराज से खबर को प्रकाशित किया गया। माध्यमिक शिक्षा परिषद ने मंगलवार को हाई स्कूल और इंटरमीडिएट परीक्षा का परिणाम जारी कर दिया है। परीक्षार्थी उसे वेबसाइट पर देख सकते हैं। परिणाम से जो पर विद्यार्थी संतुष्ट न हो वह स्कूटनी के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। यदि जिनका नंबर कम आ चुका है और वह संतुष्ट नहीं है, यदि मान लीजिए आपने परीक्षा एग्जाम दिया और उसमें 50 नंबर का क्वेश्चन किए हैं और इसमें आप 20 नंबर पाए हैं, तो आप अपना कॉपी को जांच करा सकते हैं और दोबारा कॉपी जांच होगा और उसके लिए जो है थोड़ा सा आपको शुल्क भी जमा करना पड़ेगा और आपकी कॉपी जाँच हो जाएगी। और जाँच करने पर अगर नंबर बढ़ेगा तो आपका नंबर बढ़ा करके अलग से जो है आपकी अलग मार्कशीट बना करके भेजा जाएगा। तो उसके लिए क्या-क्या करना पड़ेगा तो देख सकते हैं स्कूटनी के लिए पाँच सौ रुपये शुल्क निर्धारित किया गया है। मतलब जो विद्यार्थी इस फॉर्म को भरेंगे उनके लिए जो है पाँच सौ रुपये शुल्क देना पड़ेगा। लिखित परीक्षा और प्रयोगात्मक परीक्षा का शुल्क अलग-अलग लगेगा। इसके लिए आवेदन 19 तक जो है किया जा सकता है। मतलब ऑनलाइन जो आवेदन करना है वह 19 तारीख तक जो है आवेदन कर सकते हैं। और दिव्यकांत शुक्ल ने बताया कि website U P M S C dot education in पर जो है इसको जो है फॉर्म को ऑनलाइन करना है और ऑनलाइन करने के बाद जो है ऑफलाइन आवेदन स्वीकार नहीं किया जाएगा। आवेदन करने के बाद उसका प्रिंट निकालना होगा, फिर पाँच सौ रुपये का शुल्क चालान के माध्यम से राजकीय कोषागार में जमा करना होगा। शुल्क जमा होने के बाद मूल चालान पत्र और आवेदन आवेदन का पत्र डाक या व्यक्तिगत माध्यम से क्षेत्रीय कार्यालय प्रयागराज प्रयागराज में जो है बरेली, गोरखपुर, वाराणसी में जमा करना होगा। निर्धारित तिथि के बाद जमा होने वाले आवेदन पर विचार नहीं किया जाएगा। माने 19 तारीख के अंदर जो है आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं और उसका जो प्रिंट आउट होगा उस प्रिंट आउट को और जो कोषागार में जो शुल्क जमा किए रहेंगे उसका रसीद को ले करके क्षेत्रीय कार्यालय में आपको जमा करना पड़ेगा। अब जिनका जहां पर क्षेत्रीय कार्यालय है, यदि आप देवरिया, कुशीनगर, महाराजगंज, सिद्धार्थनगर के रहने वाले हैं तो आप गोरखपुर क्षेत्रीय कार्यालय में जो है उस प्रिंट आउट को जमा करेंगे। प्रिंट आउट जमा होने के बाद जो है आपकी कॉपी की जाँच की जाएगी और यदि आपका नंबर बढ़ेगा तो बढ़ा दिया जाएगा और बढ़ा करके जो है नया दूसरा मार्कशीट अपलोड किया जाएगा। तो यह जो है यदि आप सभी विद्यार्थी इस नंबर से संतुष्ट नहीं हैं तो यह फॉर्म को ज़रूर भरिएगा। यदि संतुष्ट हैं कि मतलब हमने इतने नंबर का क्वेश्चन किया और इतने नंबर तक पाए हुए हैं तो फॉर्म भरने की कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन जिनका नंबर कम है, मतलब अगर वह जो है पचास नंबर का क्वेश्चन करके आए हैं और उनका नंबर मिला है बीस नंबर, तो वह विद्यार्थी जो है कंप्लेन कर सकते हैं, जिनका नंबर बढ़ सकता है। तो यह अपडेट आप सभी विद्यार्थियों को कैसा लगा, आप सभी विद्यार्थी जरूर कमेंट कीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पे यदि आप पहली बार आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो मिलते हैं अब अगले भाग में, तब तक के लिए सभी विद्यार्थियों को नमस्कार।